In Friedel Craft alkylation of aniline one gets. Now guys ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक। अगर ये आपने नहीं पढ़ा हो तो एग्जाम में, आ, मतलब ये ऐसा कंसेप्ट है, अगर आपने एग्जाम में नहीं पढ़ा, आ, पहले नहीं पढ़ा तो एग्जाम में आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है, नहीं सोच सकते आप इतना। तो इसलिए देखिए Friedel Craft alkylation same electrophilic aromatic substitution reaction ही है जो मैं आपको बता चुका हूं। डिफरेंस क्या है कि इसमें जो आ, मैंने आपको लिया था कि बेंजीन के साथ जब आप, मैं अभी आपको बेसिक बता रहा हूं, ठीक है, aniline वाला नहीं, अभी aniline वाला बताऊंगा। डिफरेंस क्या है यहां बता दूंगा। तो इसमें क्या होता है, C S three C L और A L C L three ले लेते हो एनहाइड्रस। उसमें क्या था, सी एल टू ले लेते थे आप और सी एल पॉजिटिव आपका इलेक्ट्रोफाइल ही बन जाता था जो आप सी एल जोड़ देते थे। इसमें क्या है, C S three C L ले रहे हो, सी एल तो इसके साथ जोड़ के A L C L four बना देगा और यहाँ पे क्या बच जाएगा, ये सी एच थ्री पॉजिटिव। और इसलिए इस बेंजीन के साथ रिएक्शन करके जब यहाँ जोड़ोगे तो सी एच थ्री जुड़ जाता है। तो ये होती है आपकी इलेक्ट्रोफिलिक, ये Friedel Craft alkylation reaction, because यहाँ पे आप कोई एल्काइल ग्रुप जोड़ रहे हो, इस केस में आपने मिथाइल ग्रुप जोड़ा। एक होती है Friedel-Crafts एसाइलेशन, ठीक है। सिंपल एसाइलेशन में कौन सा ग्रुप होता है, ये वाला, ठीक है, ये वाला इलेक्ट्रोफाइल जुड़ जाता और इस केस में ये C double bond O R होता। यानी अगर मैं यहाँ पे एच ले लूं, राइट, है ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये और सी एच ओ एल्डिहाइड वाला ग्रुप आपका बन गया। तो ये होती है Friedel-Crafts एसाइलेशन, ओके। लेकिन ये तो नॉर्मल सिनेरियो में होता है, यहाँ aniline के केस में क्या होगा, देखिए aniline क्या है, इज वेरी जो स्ट्रॉन्ग बेसिक जो है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। NH2 यहाँ पे जो लोन पेयर है इसके, ये इसका मतलब है भैया मुझे अपने इलेक्ट्रॉन देने हैं, हालांकि इससे जुड़ा हुआ है रिंग से, उसके बावजूद। तो अब क्या होता है, अंडर नॉर्मल कंडीशंस तो सी एच थ्री जो सी एल है, इसके जो इलेक्ट्रोफाइल हैं वो A L C L three पे अटैक कर देते हैं और leaving behind this as C H three positive, right. लेकिन इस केस में सी एस ये अटैक नहीं कर पाता, डायरेक्ट इसका aniline का ही ग्रुप जोड़ देता है। ये तो लुईस एसिड ही है, ऐसे तो इलेक्ट्रॉन चाहिए बस। जैसे ही ये इस पे जुड़ जाता है, ये क्या बना देता है, एक सॉल्ट बना देता है। जैसे ये वाला NH2 यहाँ पे पॉजिटिव, ठीक है, और AlCl आपका थ्री नेगेटिव, ठीक है, तो ये सॉल्ट बन जाता है। नाउ इस सॉल्ट के बनने की वजह से आपका सी एच थ्री पॉजिटिव नहीं निकल पाता या C S three C L react नहीं कर पाता और ये यहाँ पे बन जाता है।
ठीक है, तो इसकी वजह से अब क्या हो जाता है, अगर जस्ट इन केस आप ये सोचो कि मैंने कहा कि पहली बात तो मेरा एक ये बन गया सॉल्ट, ठीक है, अगर आगे रिएक्शन बढ़ ही नहीं रही है, लेकिन जस्ट इन केस आपने किसी तरह से सी एस थ्री पॉजिटिव भी डाल दिया तब भी वो कहीं जुड़ता नहीं है। जैसे वी नो कि ये पॉजिटिव चार्ज के होने की वजह से ये acting as a very very strong deactivating group, इतना डीएक्टिवेट कर देता रिंग को, रिंग के ऊपर चार्ज नहीं बचता, और वो जो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन है ना कि भैया पॉजिटिव कहीं ले लो, वो जुड़ने के काबिल ही नहीं रहता। ये सोचो कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग पे बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है और नहीं करता रिएक्शन आगे, तो इस वजह से ये आगे रिएक्शन नहीं बढ़ पाती aniline के केस में। तो इस बात का अगर आप ध्यान में रखते हो तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी positively charge nitrogen at benzene ring. Benzene ring के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन बन गया ना गाइस, ये वाला, ये बहुत जब भी नाइट्रोजन ऊपर यहाँ होगा बहुत ही ज़्यादा स्ट्रोंग हो जाता है। समझ में गाइस आपको? सेकेंडरी अमाइड प्रोडक्ट नहीं बना, secondary amide after acidic treatment कुछ नहीं, alkylated product with ortho para substitution कुछ नहीं। भैया आपका जो करेक्ट ऑप्शन है वो डी ही है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं। आई होप गाइज आपको ये बेसिक समझ में आया होगा।